Aaj ka Shirdi Sai Sandesh. जैसा तुम अपने मन में, अपने बारे में, अपनी ज़िंदगी के बारे में सोचते हो तो ज़िंदगी भी तुम्हारी बिल्कुल वैसे ही हो जाती है, वैसे ही बन जाती है। अपनी ज़िंदगी से प्यार करो तो ये ज़िंदगी भी तुमसे प्यार करेगी। अच्छा सोचो, अपने लिए भी और औरों के लिए भी, फिर ज़िंदगी ये तुम्हारी बहुत खूबसूरत लगने लगेगी तुम्हें। सकारात्मक सोच से तुम जीवन के जीने के नज़रिए को बदल सकते हो, इसलिए हमेशा सकारात्मक सोच ही रखनी चाहिए। ये वर्ष तुम्हारी ज़िंदगी का बहुत ही बेहतरीन साल रहेगा। इस साल तुम्हारी सभी रुके हुए काम बनते चले जाएंगे। जो इतने समय से नहीं हो पा रहा था काम, वो भी बन जाएगा। बस श्रद्धा और सबूरी बनाकर रखना, दृढ़ विश्वास रखो अपने ऊपर भी और अपने प्रभु के ऊपर भी। जब भी ईश्वर से प्रार्थना करते हो तो प्रार्थना में ईश्वर को ही मांग लिया करो। जिस तरह महाभारत के समय अर्जुन ने बस एक ही सही निर्णय किया था कि उसे श्री कृष्ण जी ही चाहिए, उसने स्वयं को कृष्ण जी को सौंप दिया था। फिर उसके आगे के सारे निर्णय स्वयं भगवान श्री कृष्ण ने ही करे थे। इसलिए जीवन में जब भी कुछ ना सूझे कि किस तरफ जाना है, चारों ओर अंधकार ही अंधकार नजर आए, तो कुछ समझ में ना आए, तो खुद को ईश्वर को सौंप दिया करो, वो तुम्हें खुद ही संभाल लेंगे। हमेशा याद रखना कि जीवन में प्रथम स्थान हमेशा परमात्मा को देने से आपके सारे बिगड़े काम आसान हो जाते हैं और आपको वो पग प्रदर्शन भी करते चले जाते हैं जीवन में। मेरे बच्चे, मैं तुम्हें एक बात समझाना चाहता हूँ बहुत दिनों से। अन्याय करने वाला और अन्याय सहने वाला दोनों ही व्यक्ति गलत होते हैं। गलत करने वाला तो गलत होता ही है, परंतु जो गलत सहता रहता है वो भी उतना ही गलत होता है। इसलिए कभी भी अन्याय बिल्कुल भी मत सहो। अगर तुम्हें मालूम है कि तुम्हारे साथ कुछ गलत हो रहा है और फिर भी तुम चुप हो, आवाज़ नहीं उठा रहे हो अपने लिए, तो ये भी बहुत गलत बात है। गलत को गलत और सही को सही कहना सीखो। चुप रहकर कायर बनने से तो बेहतर है कि सही बोलकर बुरे बन जाओ। अक्सर लोग उनको अकेला छोड़ देते हैं जो ऐसा करते हैं। आजकल के ज़माने में चालाक होना बहुत ज़रूरी है, लेकिन तुम्हारा दिल बहुत साफ है और जिनका दिल साफ होता है उनकी किसी से नहीं बनती, क्योंकि उन्हें आदत होती है कि वो हर बात मुंह पर सीधा बोल देते हैं। अच्छे इंसान मतलब ही नहीं होते, बस वो तो उन लोगों से दूर हो जाते हैं, दूरी बना लेते हैं जिनको उनकी कदर नहीं होती।
गलतियाँ सुधारी जा सकती हैं, गलत फहमियाँ भी शायद सुधारी जा सकती हैं, परंतु परंतु गलत सोच कभी भी सुधारी नहीं जा सकती। कभी इस वहम में मत पड़ना कि मुझे कभी किसी की ज़रूरत नहीं पड़ेगी, और इस वहम में भी कभी नहीं रहना चाहिए कि सबको मेरी ही ज़रूरत पड़ेगी। जो भी ईश्वर करता है उसके पीछे कोई ना कोई कारण ज़रूर होता है, इसलिए ईश्वर की रज़ा में हमेशा राज़ी रहो। जो वो कर रहा है तुम्हारी भलाई के लिए ही कर रहा है। एक दिन तुम्हें वो भी मिल जाएगा जो तुमने कभी भी सोचा भी ना होगा। कभी कभी जिंदगी में वक्त को भी वक्त देना पड़ता है सब कुछ ठीक होने के लिए। मैं जानता हूँ मुश्किल दौर से गुजर रहे हो, लेकिन सब्र के साथ काम लेना, संयम से काम लेना, क्योंकि आने वाले दिनों में बहुत सारी खुशियों का स्वागत भी करना है तुम्हें। ढेर सारी खुशियाँ तुम्हारे जीवन में लौट आएंगी। चिंता त्याग कर चिंतन करो, मैं सब ठीक करने वाला हूँ। मेरा नाम जाप करते रहो, मैं तुम्हें संभाल लूंगा। हमेशा खुश रहो। राम कृष्ण हरि, राम कृष्ण हरि, राम कृष्ण हरि।